नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर AJIT NATUROPATH NATUROPATH हमेशा अपना ट्रीटमेंट नेचुरोपैथी चीज़ों से ही करता है। यदि आप खुद का बीमारियों का इलाज खुद से घर पर करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिए। इस वीडियो में बीमारियों का कारण, लक्षण, घरेलू उपचार, घरेलू नुस्खा बताया हुआ है। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि वो भी अपना खुद का बीमारियों का इलाज खुद से घर पर कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे दाद, खाज, खुजली, eczema पे हम विशेष करके बात करेंगे। और इस पे एक वीडियो हमने दिया है कि तीन दिन में आप दाद, खाज, खुजली, सोराइसिस से कैसे आप छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन उसको करना बहुत कठिन है। लेकिन जो लोग उसको तीन दिन सही से कर लेंगे, तीन दिन में उसका समस्या समाप्त हो जाएगा। इसलिए कि हम वीडियो, उस वीडियो में बताए थे कि जो नुस्खा हम आपको बता रहे हैं वो नुस्खा हम अपने ऊपर खुद आजमाए थे। आज से छः साल पहले हमने किया है, जिस टाइम हमने पढ़ाई नहीं किया था उस वक्त की बात। एक वैद्य बताए थे हकीम जी, उनके कहने पे हमने किया था और उसको हम बताए भी हैं। लेकिन हम बता दिए कि यदि आपसे होगा तभी करेंगे, अन्यथा नहीं। लेकिन तीन दिन में आराम मिल ही जाता है। तो एक चीज़ और बता देना चाहते हैं, देखिए आप यदि चर्म रोग से परेशान हैं, जैसे आपका दांत, खाज, खुजली, देखिए इस सारे चीज़ से eczema, सोराइसिस, किसी भी चीज़ से परेशान है। आयुर्वेद में अठारह प्रकार का चर्म रोग होते हैं। चर्म रोग ऐसी बीमारी है जो जन्मों जन्मों तक चलने वाली बीमारी है। कहा जाता है कि यदि बच्चे को डॉक्टर बनाइए तो चर्म रोग का डॉक्टर बनाइए, वो कभी ठीक ही नहीं होता है, इसलिए कि पैसा उसमें बहुत ज़्यादा कमाएगा। एक मित्र हमारे बता रहे थे कि बनना है तो चर्म रोग के डॉक्टर बनिए, ये कभी ठीक ही नहीं होता है। ऐसा नहीं है। देखिए किसी भी बीमारी को यदि शरीर हमारी बीमारी उत्पन्न करती है तो उसको ठीक करने की कैपेसिटी हमारे शरीर को है। हाँ, चर्म रोग को ठीक करने के लिए खान पान बहुत बड़ा मैटर करता है। जैसे नमक हो गया, दूध हो गया, जो कि दोनों एक दूसरे को टकराना नहीं चाहिए। आजकल तो लोग देख रहे हैं कि चाय पी रहे हैं तो उस टाइम नमकीन के साथ, जो कि दूध का चाय पी रहे हैं नमकीन के साथ नहीं लेना चाहिए कभी भी। यही तो चर्म रोग का कारण है। नमक और दूध जहाँ मिला समझिए कि वो चर्म रोग ही नहीं, बहुत सारे बीमारी कर सकता है। खट्टा और दूध जहाँ मिला वहाँ बीमारी ही नहीं, बीमारियों का बहुत सारा कारण बन जाएगा वो, बहुत सारे बीमारी आपके शरीर में आ जाएगी। लेकिन चर्म रोग कोई स्किन का रोग नहीं है, ये स्किन पे कोई समस्या नहीं, स्किन से इसको कोई मतलब नहीं। जब हमारी किडनी और लीवर सही से काम नहीं कर पाता है, जब अब गंदगी जो किडनी को बाहर गंदगी फेंकना है वो नहीं फेंक पाता है, तब वो क्या करता है कि स्किन का एक रास्ता ढूंढता है।
और स्किन के सहारे वो फेंकने, गंदगी फेंकने का प्रयास करता है। तो बस समझिए कि ये आपका जो समस्या है ये पेट का समस्या है। ये नाम का बदनाम है कि भाई स्किन पे ये समस्या हो रहा है तो इसको चर्म रोग बोल देते हैं लोग कि ये दाद खाज खुजली ये जो स्किन का प्रॉब्लम है, लेकिन ये स्किन का प्रॉब्लम नहीं है, हमारे समस्या ये पेट का प्रॉब्लम है। ये इसीलिए पेट को सही सलामत रखिए, खान पान में बदलाव कीजिए। कभी भी दूध और नमक एक साथ नहीं होना चाहिए तीन से चार घंटे तक। लोगों को तो देखते हैं, बता ही दिया कि चाय के साथ नमकीन खा रहे हैं, दूध के साथ सब्जी खा रहे हैं, जो कि उसमें सफ़ेद नमक डाला हुआ रहता है। सेला नमक के साथ खाया जा सकता है, लेकिन प्रयास करें कि उसके साथ भी ना खाएं, नहीं तो ऐसा चीज़ खाए ही नहीं जो एक दूसरे का विरुद्ध है। इस चीज़ को देखिए। चलिए परेशान है तो एक वीडियो तो दिया है, इस पे काफ़ी सारे वीडियो देने वाले हैं, सभी वीडियो में कुछ ना कुछ हम आपको बात बताएंगे ही। अब वीडियो का डिस्क्रिप्शन को ज़रूर देखिएगा, उसमें हम वीडियो का लिंक देंगे, ऐसे सभी बहुत सारे वीडियो का, और कुछ महत्वपूर्ण बातें भी लिखते हैं। यदि आप इलाज कराना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर जो नंबर चल रहा है उससे आप संपर्क कर सकते हैं, या दवा मंगवाना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। लेकिन प्रयास कीजिए कि चर्म रोग का दवा नहीं मंगवाना है आप। ये दांत खाज खुजली eczema सोराइसिस का दवा की आवश्यकता नहीं है, इसमें डॉक्टरों की गाइडलाइन की आवश्यकता है, खान पान में बदलाव करने की आवश्यकता है। आज सोराइसिस क्यों नहीं ठीक होता है? हम कितना ही दवा कर लें, बहुत सारे लोगों को तो दस दस साल से eczema है, क्यों नहीं ठीक हो रहे भाई? भाई नमक नहीं बदल पा रहे हैं, खान पान में बदलाव नहीं हो रहा है तो ठीक ही नहीं होगा। आज को ठीक करना बहुत आसान है। हमारे शरीर में एक बार हुआ था और हम उसको ठीक किए, उस वक्त से हम खान पान ही बदल दिए। तो जब तक आप खान पान को नहीं बदलेंगे तब तक कुछ नहीं होने वाला है। और जो हम तीन दिन वाला नुस्खा बताए हैं उस वीडियो का लिंक हम यहाँ पे दे देंगे, आप देखिएगा उसको, आपको समझ में आ जाएगा कि उसमें हम क्या बताएं और किस तरीके से हमने किया था। हम अपना एक्सपीरियंस शेयर किए हुए हैं उसमें। आप पहले ही चेतावनी दे दिए कि यदि आपसे होगा तभी कीजिएगा, नहीं तो नहीं कीजिएगा, कोई फ़ायदा नहीं, कमज़ोर हो जाएंगे आप। चलिए ज़्यादा समय नहीं लेंगे, यहाँ बात करते हैं। ये जो सवा लीटर पानी जो लिखा है, सवा लीटर पानी को गर्म गुनगुना कीजिए, इसको घूट घूट करके सुबह खाली पेट में शौचालय जाने से पहले या आने के बाद भी ले सकते हैं। ध्यान रहे कि जाने से पहले ले तो बहुत अच्छा है, और ध्यान रहे ब्रश करके नहीं लेना है, खाना खा करके नहीं लेना है, इस बात को ध्यान रहे। इससे क्या होगा भाई, इससे आपके पेट की सफाई हो जाएगी। जब पेट की सफाई होगी, ब्लड साफ होगा, तो आपका सारा समस्या दूर हो जाएगा। तो इस चीज़ को आप देखिए, इसको करना तब प्रतिदिन है। अब देखिए यहाँ हमने सरसों का तेल, गंधक कपूर क्या क्या लिख दिया है, बहुत सारे आपको समझ क्या लिखा हुआ है भाई। तो ये नुस्खा है सरसों का। देखिए बनाने का विधि हमने लिखा है, बनाने की विधि अलग है, लगाने की विधि एक खाने वाला भी मैं बताया हूँ। सौ एम एल सरसों का तेल में दोनों को घोल कर धूप में चार से पाँच दिन तक रहने दें। जब हम इसको बनाया था उसी तरीके से सौ ग्राम तेल लिया था सरसों का, 20 ग्राम गंधक लिया था और कपूर 5 ग्राम लिया था। ध्यान दीजिएगा, ये जो गंधक है ये खाने वाला गंधक नहीं है, ये लगाने वाला गंधक होता है और खाने वाला गंधक अलग आता है। और यहाँ पे हम खाने वाला गंधक के बारे में भी बताने वाले, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। ऐसा नहीं कि लगाने वाले को खा लीजिएगा, खाने वाले को लगा लीजिएगा, तो फिर कहानी उल्टा हो जाएगा। लगाने वाला गंधक जहरीला होता है, उसको आप नहीं खा सकते हैं, और खाने वाला गंधक को शुद्ध करके दिया जाता है जो मार्केट में अलग से मिलता है। तो दोनों चीज़ बताने वाले हैं, तो कहीं कंफ्यूज मत कर जाइएगा, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिए। ये जो सरसों का तेल है 100 ग्राम और गंधक उसमें 20 ग्राम लेना है, कपूर 5 ग्राम। अब ये गंधक और कपूर को थोड़ा सा चूर्ण बना लीजिए, पीस दीजिएगा। ऐसे तो पाउडर फॉर्म में आता है, लेकिन थोड़ा सा रोड़ा रोड़ा होता है, कूट ऐसे पी रगड़ेंगे ना, किसी चीज़ से फोड़ेंगे तो फूट कर पाउडर बन जाएगा। ये चीज़ कर लीजिए। और 100 ग्राम सरसों तेल में आपको डाल करके 4 से 5 दिन धूप में डाल देना है। हम इसी तरह छत पर डाल दिए थे, ध्यान रखिएगा। इसको आपको ना गर्म करना ना कुछ करना, वो धूप से ही आपका तैयार हो जाएगा। धूपा में 4 से 5 दिन छोड़ दीजिए। इतना जब हो जाए तब आप उसको लगाइए, जहाँ जहाँ है वहाँ वहाँ आप लगाइए, 5 दिन के बाद से कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ये ब्लड गंदा हो जाता है इसमें, तो इसको ब्लड को साफ करने के लिए हम एक स्पेशल वीडियो बनाए हैं गंधक आंवला सार पे, शुद्ध गंधक कैसे लेंगे कि आपका समस्या दूर होगा। तो उसको नहीं देखे हैं तो उसका लिंक हम यहाँ दे देंगे, यहाँ से भी देख सकते हैं, नहीं तो उसको भी जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम बता दे रहे हैं औषधि के तौर पे खाने वाला गंधक। ये देखिए, जब मेडिकल स्टोर पे जाएंगे पंसारी के यहाँ, आप बोलेंगे खाने वाला गंधक दीजिए, शुद्ध गंधक। और जितना गंधक लेंगे, जैसे 10 ग्राम आप गंधक ले रहे हैं, यहाँ पे लिख दे रहे हैं 10 ग्राम यदि आप लिए तो 10 ग्राम मिश्री मिला दीजिए, 10 ग्राम धागे वाली मिश्री, और उसमें 2 ग्राम सुबह खाली पेट में 1 कप दूध से आप लेना शुरू कर दीजिए। 15 से 20 दिन में आपके ब्लड साफ होने लगेगा। उस वीडियो में हमने बहुत विस्तार से बताया है कि क्या-क्या परिवर्तन होने लगते हैं। तो आप इसको, ये खाने वाला है, ऊपर वाला गंधक लगाने वाला है, दोनों को बारीकी से आप समझ गए हैं, कहीं गलती मत कीजिएगा, नहीं तो फिर आपको सज़ा भुगतना पड़ेगा। वीडियो अच्छा लगे तो उन लोगों को शेयर कीजिए जो लोग चर्म रोग से परेशान हैं, दाद, खाज, खुजली, eczema, सोराइसिस। उनको एक चीज़ और आप बता भी सकते हैं कि ये चर्म रोग कोई चर्म रोग नहीं है, ये सब कहने के लिए है, ये पेट की समस्या है। जिस दिन आपका पेट की गंदगी, शरीर की गंदगी, ब्लड की गंदगी पूरी तरीके से बाहर और विरुद्ध आहार लेना बंद कर देंगे, सोराइसिस तक समस्या को ठीक किया जा सकता है। लेकिन जब तक आपका मुंह नहीं मानेगा, जीभ नहीं मानेगा, तब तक सोराइसिस क्या दांत खाज खुजली बहुत सारे लोगों को पाँच पाँच साल से ठीक नहीं होता है। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और वीडियो का डिस्क्रिप्शन को जरूर पढ़िए।